आज के इस वीडियो में UPSSSC Hindi के उन प्रश्नों को देखेंगे जो अभी तक UPSSSC के विभिन्न एग्जामों में पूछे जा चुके हैं। आज जो हम चैप्टर कवर करने वाले हैं ये होगा अव्यय। अव्यय का ये चैप्टर आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा। अगर आप चाहते हैं इसका टेस्ट देना तो आपको ये वाला ऐप डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो ये वीडियो शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि हिंदी के लिए ढेर सारी वीडियो ऑलरेडी अपलोड है, या तो आप ऐप पे जाके या फिर यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाके उन सबको देख सकते हैं। क्वेश्चन है कि सीता सखियों सहित पुष्प वाटिका गई। यहाँ पे देखिए सखियों सहित है जो ये अंडरलाइन है। वाक्य में जो रेखांकित अव्यय प्रयोग है निम्नलिखित में से किस भेद का उदाहरण है? आपके ऑप्शन है समुच्चय बोधक, क्रियाबोधक, संबंध बोधक, विस्मय आदि बोधक। ये क्वेश्चन पूछा गया था लोअर वन लोअर सेकेंड में, सेकेंड शिफ्ट में, और जो एग्जाम डेट है 1/10/2019 है। देखिए इसके लिए सही उत्तर होगा सखियों सहित, यानी कि संबंध बोधक। यहाँ पे सखियों सहित जा रही हैं, इसीलिए यहाँ पे जहाँ पर संग, साथ, के सहित इस तरह का कोई भी शब्द आपको दिख जाएगा वहां पे होता है संबंध बोधक। अगला है कि उनके बिना तुम कुछ नहीं हो। उनके बिना तुम कुछ नहीं हो वाक्य में संबंध बोधक शब्द कौन है? उनके बिना तुम कुछ। ये क्वेश्चन पूछा गया था लोअर के, जो कि एग्जाम हुआ था 30/9/2019 सेकंड शिफ्ट में। तो यह है बिना, जो बिना वाला शब्द है, जो बिना शब्द है, यह है संबंध बोधक। देखिए ये वीडियो देखने से आपको बेनिफिट ये होगा कि आगे जो भी आप UPSSSC का पेपर देने वाले हैं, lekhpal जो भी, वहाँ पे ये क्वेश्चन रिपीट होंगे, तो उसके लिए वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। जो पहले की वीडियो है आप ऐप पे जाकर उन्हें देख सकते हैं। निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? आपके ऑप्शन है यहाँ पे चार। इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, यह लड़की बहुत सुंदर है, मैदान हरा भरा है, तुम अच्छे खिलाड़ी हो। ये क्वेश्चन पूछा गया था जूनियर असिस्टेंट री एग्जाम 31/5/2019 में। तो देखिए होगा कि इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, यह है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अगला है कि मनोभाव को प्रकट करने वाले वे अविकारी शब्द जिनका वाक्य से कोई संबंध नहीं रहता है क्या कहलाते हैं? आपके ऑप्शन यहाँ पे है, और ये क्वेश्चन पूछा गया था जूनियर असिस्टेंट री एग्जाम 31/5/2019 में। देखिए इसे कहते हैं विस्मय आदिबोधक। विस्मय आदिबोधक अव्यय, जैसे कि हाय मैं क्या करूं, अरे पीछे हट जाओ, रुको गिर जाओगे, तो इस तरह ये विस्मय आदिबोधक अव्यय होता है। अगला है कि रूप के अनुसार क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? आपके ऑप्शन है 1, 2, 3, 4।
तो देखिए ये होते हैं तीन, कौन कौन से ये भी तो पूछ सकता है आपसे। तो पहला होता है मूल क्रिया विशेषण, मूल क्रिया विशेषण। दूसरा होता है यौगिक क्रिया विशेषण। तीसरा होता है स्थानीय क्रिया विशेषण। तीन होते हैं रूप के अनुसार। अगला है कि अर्थ के अनुसार क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, ये आपको बताना है। रूप के अनुसार आपने देखा तीन थे, कौन कौन? तो मूल क्रिया विशेषण, यौगिक क्रिया विशेषण और स्थानीय क्रिया विशेषण। लेकिन अर्थ के अनुसार ये हो जाएंगे चार। ये क्वेश्चन जूनियर असिस्टेंट में पूछा गया था। अब चार जो आप देख रहे हैं ये कौन कौन होते हैं। पहला होता है स्थान वाचक क्रिया विशेषण, दूसरा होता है कालवाचक क्रिया विशेषण, तीसरा होता है परिमाण वाचक क्रिया विशेषण, चौथा होता है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो अर्थ के अनुसार होते हैं चार। अगला है कि किस वाक्य में संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग हुआ है। ऐसा काम मत करो, मैं पीछे आया था, मैं यह काम नहीं करूंगा, मैं काम के पीछे आया था। क्वेश्चन पूछा गया था जूनियर असिस्टेंट, जो एग्जाम डेट है 19/2/2019। तो इसके लिए सही उत्तर होगा मैं काम के पीछे आया था। यहाँ पे जो संबंध बोधक बताने की बात की गई थी, ये एक जूनियर असिस्टेंट में क्वेश्चन पूछा गया था और इसके लिए आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है कि तुम बड़े चालाक हो, इस वाक्य में कौन सी अशुद्धि है? एक गलती है, आपको बताना है कि ये क्या गलती है। और ये क्वेश्चन पूछा गया था कृषि प्राविधिक भर्ती परीक्षा, एग्जाम डेट है 15/2/2019। देखिए इसमें अव्यय संबंधी अशुद्धि है, अव्यय संबंधी अशुद्धि है। यहाँ पे जो बड़े लिखा गया है ये बड़े नहीं होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए बहुत, तुम बहुत चालाक हो, ये सही होगा। अगला है कि समानाधिकरण किस अव्यय का भेद है? समानाधिकरण ये किस अव्यय का भेद है? समुच्चय बोधक, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, विस्मय आदि बोधक। देखिए ये जो चैप्टर है अव्यय का, ये थोड़ा सा हार्ड होता है सबके लिए, लेकिन आप देखेंगे कि आयोग यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन उठा रहा है, तो आपको देखना ही होगा। इसमें होता है समुच्चय बोधक। अगला है कि तुम प्रतिदिन खेलते हो, उपर्युक्त वाक्य में प्रतिदिन कौन सा क्रिया विशेषण है? प्रतिदिन में कौन सा क्रिया विशेषण है ये आपको बताना है। ये भी कृषि प्राविधिक भर्ती परीक्षा में पूछा गया था। तो तुम प्रतिदिन, मतलब ये नहीं कहा जा रहा है कि एक टाइम के बारे में बताया जा रहा है, मतलब रोज रोज, यानी कि ये हो गया कालवाचक क्रिया विशेषण। अगला है कि मनोभाव के अनुसार हटो शब्द कौन सा विस्मयादि बोधक है? हटो।
कौन सा विस्मयादिबोधक है? क्या यह संबोधन है, चेतावनी है, धिक्कार है या फिर विस्मय है? तो कहा जा रहा है कि हटो, यानी कि यह चेतावनी है। तुम दिन भर घूमते रहते हो, इसमें जो भर है ये शब्द कौन सा अव्यय है? तो ये है निपात। निपात के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो ये है निपात। ये क्वेश्चन कृषि प्राविधिक भर्ती परीक्षा 15/2/2019 में पूछा गया था। अगला है कि हम दोनों शांतिपूर्वक पढ़ते हैं, इस वाक्य में पूर्वक शब्द में कौन सा संबंध बोधक है? सविभक्तिक, निर्विभक्तिक, मौलिक और यौगिक। तो यहाँ पे होगा जो होगा ये होगा मौलिक। और ये क्वेश्चन कृषि प्राविधिक भर्ती परीक्षा 15/2/2019 में पूछा गया था। अगला है कि मैं वहां होकर आया हूँ, वाक्य में अव्यय कौन सा है? इसमें कौन सा अव्यय है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर है वहां। क्वेश्चन ये पूछा गया था वीडियो में 23/12/2018 के सेकंड शिफ्ट में। उसने कटोरा भर दूध पिया, वाक्य में अव्यय शब्द कौन सा है? ये भी क्वेश्चन ग्राम विकास अधिकारी के 23 वाले एग्जाम में पूछा गया था। तो इसमें कटोरा भर यानी कि सही उत्तर होगा भर। वह एक सप्ताह बाद आया, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? मतलब ऐसा कौन सा शब्द है जो क्रिया का विशेषता बता रहा है? तो ये है बाद, मतलब कि कितने दिन बाद आया, तो ये एक क्रिया विशेषण है। अगला है कि सेनाएं युद्ध क्षेत्र में आगे बढ़ी, इस वाक्य में संबंधवाचक शब्द बताइए। तो सेनाएं, युद्ध क्षेत्र, आगे, तो संबंधवाचक कहा गया है, तो यहाँ पे जो आपका सही उत्तर होगा ये आगे होगा। अगला है कि वह आया और मैं गया, इस वाक्य में समुच्चय बोधक शब्द बताइए। वह आया मैं गया, इस वाक्य में समुच्चय बोधक शब्द कौन सा है? तो ये होगा और, और होगा समुच्चय बोधक। ये भी क्वेश्चन वीडियो में पूछा गया था फर्स्ट वाले शिफ्ट में। देखिए इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक नॉर्मल चैप्टर की अपेक्षा UPSSSC इस पर ज़्यादा जोर दे रहा है। कारण एक ये भी है कि सभी लोग इसको पढ़ना नहीं चाहते। अगला है कि हाय अब मैं क्या करूं, इस वाक्य में विस्मय आदि बोधक शब्द कौन सा है? हाय अब मैं क्या करूं, तो इसमें जो विस्मय आदि बोधक शब्द है यह है हाय। ये भी वीडियो में पूछा गया था पहले शिफ्ट में 23 दिसंबर को। मुंबई के निकट पूना है, तो इसमें जो निकट वाला शब्द है के निकट, बताना है कि ये क्या है। समुच्चय बोधक है, संबंध सूचक है, सर्वनाम है, संज्ञा है। तो देखिए कि जो संबंध बताया जा रहा है कि मतलब कि मुंबई के निकट पूना है, यानी कि ये संबंध सूचक होगा। ये भी ग्राम विकास अधिकारी में पूछा गया था 22 दिसंबर के सेकंड शिफ्ट में। जो वीडियो का पेपर है 4 शिफ्ट में हुआ था। अगला है कि उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है, रेखांकित शब्द क्या है?
धीरे धीरे। तो रेखांकित शब्द है क्रिया विशेषण। क्रिया है धीरे और धीरे उसके बारे में बताया जा रहा है, यानी कि हो गया क्रिया विशेषण। देखिए, अगर आप चाहते हैं इन क्वेश्चनों को टेस्ट के रूप में लेना तो आपको ऐप डाउनलोड करना होगा। ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। वह पढ़ता है लेकिन बात भी बहुत करता है। वह पढ़ता है लेकिन बात भी बहुत करता है। यहाँ पे व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द को पहचानिए, मतलब लेकिन को आपको पहचानना है कि लेकिन क्या है। तो लेकिन है अव्यय। क्या है? अव्यय। क्वेश्चन पूछा गया था वीडियो में 22/12/2018 के सेकंड शिफ्ट में। अफसोस मैं नहीं जा सका, इसमें जो रेखांकित शब्द है अफसोस, अव्यय का ये कौन सा प्रकार है? तो यहाँ पे अफसोस कर रहा है वो, और ये होगा शोक सूचक। शोक सूचक। ये भी क्वेश्चन वीडियो में पूछा गया था 22 दिसंबर सेकंड शिफ्ट। निम्न में अव्यय कौन सा है? उत्तर, ठीक, जापान या फिर कृष्णा। तो ये है ठीक। आपका सही उत्तर क्या है? ठीक अव्यय है। अगला है कि कौन सा समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है? क्या आजन्म, अर्थात, एतएव अथवा। देखिए, अगर आप अव्यय को देखेंगे तो अर्थात तो है ही, एतव भी है, अथवा भी है, आजन्म नहीं है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आजन्म। अगला है कि कौन सा पद विकृत नहीं होता? विकृत नहीं होता, ये आपको बताना है। तो संज्ञा तो विकृत हो सकती है, ये होता है अव्यय। अव्यय का मतलब परिभाषा यही होता है कि ऐसे शब्द जो विकृत ना हो उन्हें हम अव्यय कहते हैं। क्वेश्चन वनरक्षक परीक्षा में पूछा गया था 2/12/18 को पहले शिफ्ट में। अर्थ के आधार पर संबंधवाचक अव्यय को कितने भागों में बांटा जा सकता है? अर्थ के आधार पर, ध्यान दीजिएगा, अर्थ के आधार पर बताना है आपको। तो ये बांटा जा सकता है 13 भागों में। पूछ सकता है कभी कभी कि कौन कौन। तो देखिए, पहला होता है कालवाचक, दूसरा स्थानवाचक, तीसरा दिशावाचक, चौथा हेतुवाचक, पांचवा साधनवाचक, छठवां विषयवाचक, उसके बाद से विरोधवाचक, उसके बाद से साहचर्यवाचक, उसके बाद से तुलनावाचक, उसके बाद से संग्रहवाचक, उसके बाद से सादृश्यवाचक, उसके बाद से व्यतिरेकवाचक। यहाँ पे व्यतिरेक है आधा व व्यतिरेक होता है, व्यतिरेकवाचक। उसके बाद से आप देखेंगे काउंट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, तो ये हो गए हैं 12। और जो 13वां है ये होगा विनिमय, विनिमय। तो ये कुल मिलाकर होते हैं 13। अगला है कि जो शब्द वाक्यांशों, वाक्यों या शब्दों को जोड़ते हैं उन्हें क्या कहते हैं। आपके चार विकल्प हैं। ये क्वेश्चन वनरक्षक में पूछा गया था। देखिए इन्हें कहते हैं समुच्चय बोधक। जहां पर वाक्यों, वाक्य या फिर शब्दों को जोड़ने वाली बात है, इसे हम समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे कि वरना, किंतु, परंतु, और, तथा, या। अगला है कि निम्न में से अव्यय क्या कौन सा है। अव्यय बताना है आपको। भारत, श्याम, आ, दक्षिण। ये क्वेश्चन क्षेत्रीय युवा कल्याण में पूछा गया था, ये होगा आह। अगला है कि वह धीरे धीरे चल रहा, रेखांकित शब्द को पहचानिए। धीरे धीरे, धीरे धीरे क्या है, यही तो आपको बताना है। देखिए जो धीरे धीरे है यह है क्रिया विशेषण, और ये क्वेश्चन 16/9/2018 के एग्जाम में पूछा गया था। रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, रेखांकित शब्द को पहचानिए। भर को आपको बताना है कि क्या है। तो देखिए भर के बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं, यह है संबंध सूचक अव्यय, संबंध सूचक अव्यय। अगला है कि जिन अव्ययों का संबंध वाक्य से नहीं वक्ता के हर्ष, शोक आदि भावों से होता है उन्हें हम क्या कहते हैं। तो उन्हें हम कहते हैं विस्मय आदि बोधक। ये क्वेश्चन क्षेत्रीय युवा कल्याण 16/9/2018 के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। अगला है वाह वाह कितना सुंदर दृश्य है, रेखांकित शब्द में कौन सा अव्यय है। ये तो आसान है, ये होगा हर्ष बोधक। अगर देखिए शोक की बात होगी तो कहा जाएगा काश, हाय, आहा, त्राय त्राय। अगर आश्चर्य की बात होगी तो ओहो, हे, है। स्वीकार होगा तो हाँ, जी हाँ, ठीक। अनुमोदन होगा तो ठीक। तिरस्कार होगा तो छी, हट, धिक। संबोधन होगा तो अरे, अहो, अजी, इस तरह के शब्द आते हैं। अगला है कि माधवी अत्यंत सुंदर गाती है, रेखांकित शब्द क्या है। तो देखिए ये है अत्यंत, यानी कि ये होगा क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कौन सा है इनमें से? ये क्वेश्चन ग्राम पंचायत अधिकारी 4/12/2016 में पूछा गया था। देखिए परिमाणवाचक का मतलब कि अगर इस तरह का कोई शब्द है, बहुत, अत्यंत, थोड़ा, किंचित, तो यहाँ पे जो शब्द आया है ये है अत्यंत। अगला है कि परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है कौन?
इनमें से कौन है? तो यह है इतना, कितना, इतना, तो यह है परिमाणवाचक। अगला है कि समुच्चय बोधक को कहते हैं। ये क्वेश्चन जेई में पूछा गया था, जो पेपर हुआ था 31/7/2016 को। समुच्चय बोधक को क्या कहते हैं? ये होता है अभिकारी। अगला है कि लड़का जल्दी से लपक कर पहुंचा, वाक्य में जल्दी से पद का कौन सा भेद है? तुरंत 2 सेकंड के अंदर अपना उत्तर बता दिया करें। तो देखिए ये होगा आपका विशेष क्रिया विशेषण, पहुंचा तो ये होगा क्रिया विशेषण। अगला है कि निम्न में से क्रिया विशेषण अव्यय चुनिए। कौन है जो कि क्रिया विशेषण है इसमें? कुत्ता भौंक रहा, राम खाना खा रहा, अधिक मत बोलो, राधा रात भर जागती रही। तो ये होगा राधा रात भर जागती रही। अभी तक जो लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं जरूर लाइक कर दें। वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है UPSSSC के किसी भी एग्जाम के लिए। भरोसे में शब्द कौन सा रूप है? भरोसे, तो भरोसे होता है संबंध बोधक, संबंध बोधक। अगला है कि पुस्तकें धड़ाधड़ बिक रही हैं, इसमें जो धड़ाधड़ शब्द है ये क्या है? क्या ये क्रिया विशेषण है? तो हाँ, ये क्रिया विशेषण है। एक क्रिया के बारे में बताई जा रही है कि कैसे बिक रही हैं, तो धड़ाधड़ बिक रही हैं। ये क्वेश्चन लोअर 1 भर्ती में पूछा गया था, पेपर हुआ था 28/2/2016 को। अभिकारी शब्द क्या होता है? तो देखिए ये होता है अव्यय। अभिकारी मतलब कि अव्यय। क्वेश्चन पूछा गया था ग्राम पंचायत अधिकारी भर्ती परीक्षा 21/2/2016। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? क्रिया विशेषण मतलब जो क्रिया की विशेषता बताए। जैसे हिरण दौड़ रहा है और हिरण तेज दौड़ रहा है, तो दौड़ने के बारे में कौन बता रहा है? तेज, यानी कि तेज हो जाएगा क्रिया विशेषण। ये क्वेश्चन वनरक्षक भर्ती परीक्षा 11/12/2015 में पूछा गया था। वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? अव्यय का ये आखिरी क्वेश्चन होगा। तो ये होता है कारणवाचक। ये क्वेश्चन चकबंदी lekhpal में पूछा गया था। चलिए दो क्वेश्चन और देख लेते हैं। ऐसा लगा मानो बम फटाओ, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? ऐसा लगा मानो बम फटाओ, तो ये होता है स्वरूप बोधक, स्वरूप बोधक। अगला है कि राम धीरे धीरे पढ़ता है, इस वाक्य में धीरे धीरे शब्द क्या है? धीरे धीरे वाला कई बार आपसे पूछ चुका है, धीरे धीरे, तो धीरे धीरे है क्रिया विशेषण। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करने के साथ हमें बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इस ऐप को जरूर डाउनलोड करें, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। SSC online exam लिखकर आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.